Hello friends, welcome back to my YouTube channel RD design. मैं हूं सरिता चौधरी और आज आपके लिए लेके आई हूं एक three B H K east face house plan, जिसका प्लॉट साइज़ है तीस फीट बाई पचास फीट और इस हाउस प्लान को एज पर वास्तु डिजाइन किया है। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड्स, देखते हैं अपने इस ईस्ट फेस प्लान को। इससे पहले अपन देख लेते हैं इसका डिटेल। डिटेल में मैंने यहाँ पर बनाया है फर्स्ट में प्लॉट साइज, सेकंड में बिल्डिंग कवर्ड एरिया और थर्ड में स्पेसिफिकेशन। तो पहले अपन देख लेते हैं प्लॉट साइज। अपने प्लॉट का साइज है तीस फीट बाई पचास फीट, विड्थ है अपना तीस फीट और लेंथ है अपना पचास फीट और अपना जो प्लॉट है वो है ईस्ट फेसिंग और फ्रंट में यहाँ पर रोड है। इसके बाद में अपन देखते हैं सेकंड डायग्राम। सेकंड में यहाँ पर मैंने ईस्ट में सामने की तरफ ओपन एरिया दिया है। इसके बाद में आप जो यहाँ पर ये हच देख रहे हैं ये है अपना बिल्डिंग कवर्ड एरिया, यानी कि इतने एरिया में मैंने अपना जो प्लान है वो डिजाइन किया है, जिसका टोटल स्क्वायर फीट एरिया है हज़ार स्क्वायर फीट। और इधर अपना साउथ में अदर प्रॉपर्टीज़ है और वेस्ट में भी अदर प्रॉपर्टी है। इसके बाद में फ्रेंड्स अपन देखते हैं पीछे की तरफ मैंने ओपन एरिया छोड़ा है और इधर नॉर्थ में भी मैंने ओपन एरिया छोड़ा है। अभी अपन देखते हैं इसका डायमेंशन। तो मैंने जो फ्रंट में ओपन एरिया दिया है उसका डायमेंशन आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये है अपना आठ फीट छः इंची और अपना जो बिल्डिंग कवर्ड एरिया है इसका डायमेंशन है अड़तीस फीट और बैक साइड में मैंने ओपन एरिया दिया है इसका डायमेंशन है तीन फीट छः इंची। तो फ्रेंड्स ये अपना बिल्डिंग कवर्ड एरिया। इसके बाद में अपन देखते हैं स्पेसिफिकेशन, यानी कि इस प्लान में मैंने क्या क्या डिजाइन किया है। इसमें one veranda, one master bedroom, one bedroom, one kitchen plus store, one living hall, one guest room, one staircase और one toilet bath common design किया है। तो फ्रेंड्स इसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं अपने main ground floor sorry ground floor plan की तरफ। इससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को subscribe कीजिए। सो फ्रेंड्स ये है अपना ग्राउंड फ्लोर प्लान। पहले अपन इसका देख लेते हैं एक्सटर्नल डायमेंशन। तो इसका ईस्ट साइड का अपना एक्सटर्नल डायमेंशन है तीस फीट और यहाँ पर मैंने ये बारह फीट तीन इंची जो डायमेंशन दिया है ये अपना out wall to wall dimension. और इसके बाद में आप जो ये चौदह फीट तीन इंची देख रहे हो ये है अपने वरामदा का out wall to wall dimension. इसके बाद में अपन देखते हैं नॉर्थ साइड का डायमेंशन। तो फ्रेंड्स नॉर्थ साइड का डायमेंशन है अपना अड़तीस फीट आप इसको 26 फीट 6 इंची बाई 38 फीट में भी डिजाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको क्लियर देखने के लिए अपन जूम कर लेते हैं। आप इस हाउस प्लान को फ्री में भी डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने वीडियो में नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप इसको फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, देखते हैं इसका डिटेल। तो यहाँ फ्रंट में मैंने यहाँ पर वरामदा डिजाइन किया है। वरामदे का अपना डायमेंशन है तेरह फीट छः इंची बाई तीन फीट छः इंची और यहाँ पर ये आरच दिया है। और सामने की तरफ यहाँ पर बालकनी डिजाइन किया है, जिसका विड्थ है चार फीट तीन इंची। तो फ्रेंड्स, इसके बाद में अपन देखते हैं मेन एंट्रेंस। तो मेन एंट्रेंस का अपना फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर दिया है मैंने, जो यहाँ पर आप पैसेज देख रहे हैं, ये है अपना मेन एंट्रेंस। ये यहाँ पर डोर डिजाइन किया है। इसके बाद में अपन देखते हैं, ये मैंने यहाँ पर डोर दिया है और ये अपना ये यहाँ पर विंडो डिजाइन किया है। इसके बाद में अपन देखते हैं, मैंने यहाँ पर बनाया है गेस्ट रूम, जिसका साइज है नौ फीट तीन इंची बाई नौ फीट, जो कि हॉरिजेंटल बाई वर्टिकल है, यानी कि नौ फीट तीन इंची अपना हॉरिजेंटल है और नौ है अपना वर्टिकल। और यहाँ पर ये बैठक दिया है और इधर मैंने नॉर्थ में एक विंडो डिजाइन किया है। इसके बाद में अपन देखते हैं कपबोर्ड। तो मैंने यहाँ पर ये एक वॉल में कपबोर्ड डिजाइन किया है, जिसका विड्थ है एक फीट छः इंची। इसके बाद में अपन देखते हैं, ये मैंने यहाँ सेकंड डोर डिजाइन किया है। इस डोर से अपन आगे की तरफ एंटर कर सकते हैं। इसके बाद में अपन देखते हैं, यहाँ ये पैसेज है, जो मेन फर्स्ट वाला एंट्रेंस बताया था वो वाला पैसेज, इसका अपना विड्थ है तीन फीट छः इंची और यहाँ पर ये एक आर्च डिजाइन किया है। इसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं किचन एरिया की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये अपना किचन एरिया, यहाँ पर ये किचन का मेन एंट्रेंस का डोर दिया है और ये अपना किचन, किचन का अपना साइज है दस फीट नौ इंची बाई आठ फीट नौ इंची। और यहाँ ईस्ट में मैंने एक विंडो दिया है और ये विंडो के डिजाइन लगाया है फ्रंट में। और यहाँ पर यह है अपना किचन स्टोर, जिसका अपना साइज है छः फीट साढ़े दस इंची बाई चार फीट डेढ़ इंची। इसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं हॉल की तरफ। तो ये है अपना हॉल, जिसका साइज है पंद्रह फीट बाई ग्यारह फीट नौ इंची, जो कि हॉरिजेंटल बाई वर्टिकल है। और यहाँ पर ये एक बैठक का ऑप्शन दिया है। इसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं स्टेयर केस की तरफ। तो मैंने स्टेयर केस अपना हॉल में ही डिजाइन किया है। तो ये है अपना स्टेयर का स्टेयर केस, यहाँ से अपन अप करते हैं। और यहाँ पर ये एक पैसेज दिया है जिसका विड्थ है तीन फीट वाइड, यानी इस पैसेज से अपन इधर नॉर्थ की साइड जा सकते हैं। स्टेयर के नीचे यहाँ पर मैंने ये डोर दिया है, इस साइड से अपन इधर नॉर्थ साइड में जा सकते हैं। और इधर मैंने ये बालकनी डिजाइन किया है जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसका अपना विड्थ है तीन फीट छः इंची। तो फ्रेंड्स, इसके बाद में अपन देखते हैं अपना टॉयलेट बाथ एरिया। तो ये है अपना बाथ जिसका साइज़ है पाँच फीट नौ इंची बाई चार फीट छः इंची और यहाँ पर ये एक वेंटिलेटर दिया है। आगे बढ़ते हैं अपन डब्ल्यू सी की तरफ। तो यह है अपना डब्ल्यू सी जिसका साइज़ है तीन फीट छः इंची बाई तीन फीट साढ़े चार इंची, साढ़े चार इंची और यहाँ नॉर्थ साइड में एक वेंटिलेटर दिया है। तो फ्रेंड्स, इसके बाद में अपन बढ़ते हैं अपने बेडरूम और मास्टर बेडरूम के एरिया की तरफ। तो पहले अपन देखते हैं अपना बेडरूम। तो ये है अपना बेडरूम जिसका साइज़ है तेरह फीट छः इंची बाई दस फीट, जो कि ओरिजेंटल बाई वर्टिकल है। और बेडरूम में मैंने इधर एक ये विंडो डिजाइन किया है नॉर्थ साइड में और इधर ये बालकनी डिजाइन किया है जिसका विड्थ है तीन फीट छः इंची। और इसके बाद में अपन देखते हैं ये वाले विंडो। तो ये है, ये दो विंडो मैंने वेस्ट साइड में डिजाइन किए हैं और यहाँ पर यह है अपना बेड और इसके सामने यहाँ एलईडी टीवी का ऑप्शन दिया है जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं मास्टर बेडरूम की, मास्टर बेडरूम की तरफ। तो इससे पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कीजिए। मास्टर बेडरूम का अपना साइज़ है दस फीट नौ इंची बाई दस फीट और ये यहाँ बेड डिजाइन किया है और सामने एलईडी टीवी का ऑप्शन है और यहाँ पे मैंने दो विंडो डिजाइन किए हैं वेस्ट साइड में और पीछे की तरफ ये सनसेट डिजाइन किया है। इधर अपन विंडो रख नहीं सकते क्योंकि ये अदर प्रॉपर्टीज़ है। तो फ्रेंड्स, इसका अपन देखते हैं पीछे का एक्सटर्नल डायमेंशन। इसका पीछे का एक्सटर्नल डायमेंशन है वॉल टू वॉल जो आप देख पा रहे हैं, ये है अपना छब्बीस फीट छः इंची और तीन फीट छः इंची है अपना ये बालकनी का डायमेंशन। तो फ्रेंड्स, ये था अपना ग्राउंड फ्लोर प्लान। अगर आपको ये ग्राउंड फ्लोर प्लान अच्छा लगा हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यदि कोई सुझाव हो तो कमेंट करें।